एंदौर के चंदरनगर थानाशेत्र में एक रिटाइड निगम अवसर के बेठी पर उसके खर में घुसकर तीन बाइक सवार बधमाशों ने हमला कर दिया आरोपियों ने पहले मारपिट किया और फिर जवाकू से हमला कर फरार हो गए यहाँ पूरी घटना वहां लगे सेसिटीवी कैमरे में क्याथ हो गई दरहसल पूरी घटना चंदरनगर थानाशेत्र के ग्रीन पार्क कालूनी की है जहां रहने वाले रिटाइड निकम अधिकारी का बेटा जैद सुमवार को अपने घर की गेट पर खड़ा था तब ही एक बाइक पर तीन लड़की आए उन्होंने गाड़ी खड़ी करने के बाद यूवक सी बहस करते वे मारपिट शुरू कर दी इसके बाद जैसे ही जैद घर की अंदर गया तो तीनों बदमाश अंदर खुज गए और उस पर चाकु से हमला कर दिया इस दोरान पिड़त यूवक की आवाज सुनकर परिजन बहार आए तब तक आरूपी फरार हो गए थे यहाँ पूरी घटना सिसी टीवी कैमरे में क्याथ हो गई चंदनगर ठानक शेत्र के अंतरगत आपस में जगड़े को लेकर के चांग में चाकुबाजी घटना पुलिस के संग्यान में आई थी फर्यादी ने आकर के बताया कि कुछ अग्याति वग आकर के उनको कि तु हमारी माता और बहनों को यहां चेड़ता है और ऐसा तू मत किया कर फर्यादी की कहने पर कि यह मेरे घर यह मेरा घर है मैं यहां खड़ा रहता हूं इसके उपर से उनकी बहस बाजी हुए और बहस इसमें BNS की relevant धाराओं के अंतरगत काईमी की गई है और जो शार्प वेपन्स वाली जो धाराएं होती उसमें काईमी की गई है वो अभी इंवेस्टिकेशन का विशे है अभी जो प्रतम दरश्ट्या जो हमला सामने है वो मैंने आपको अफगत कराया पिशने जोनों द्वारगा पूरी थाना अच्छा थे में दोर से विबान सहराजपूत के रपोर्ट